Hello learners, welcome back to my channel the learners lab. आज जो चैप्टर शुरू करेंगे Class 9 Polity का चैप्टर नंबर 3 है, जिसका नाम है Electoral Reforms. इससे पहले हमने chapter number 1 what is democracy, why democracy और चैप्टर नंबर 2 कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन की ऑलरेडी वीडियोस डाल दी हैं, वो चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो इससे पहले जाकर उन दोनों वीडियो को भी देख लीजिए ताकि सही से ये भी समझ में आए। ये चैप्टर पूरा इलेक्शंस क्या हैं, इलेक्शंस क्यों होते हैं, इलेक्शंस कौन कराता है, इससे क्या फ़ायदे हैं, मेरिट्स डीमेरिट्स, बस इसके राउंड घूमेगा। पूरा चैप्टर इलेक्शंस के बारे में है। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा जो पुराना चैप्टर, चैप्टर नंबर 1 है, उसको थोड़ा ओवरव्यू कर लेते हैं, वो थोड़ा जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम जानते हैं what is democracy. Democracy क्या होती है। Democracy बेसिकली एक ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें जो रूलर्स होते हैं उसको पब्लिक चूज़ करती है Election में वोटिंग के थ्रू। इसमें कोई भी खुद से रूलर नहीं बनता या फिर कोई ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि कोई रूलर है तो उसका बेटा ही रूलर बनेगा। इसमें पब्लिक जिसको चूज़ करेगी वही रूलर बनेगा। और अगर वो सही से काम नहीं करेगा तो पब्लिक के पास एक ऑप्शन भी होता है कि एक फिक्स टेन्योर बाद, कि एक रूलर एक बार अगर रूलर बनता है तो एक फिक्स टेन्योर बाद दोबारा Election होंगे, वो दोबारा Election होंगे, उसमें पूरे चांस होंगे कि वो हटकर किसी और को बना दिया जाए। तो फिर Democracy में जो भी लीडर बनता है उसको पब्लिक के वेलफेयर के लिए काम करना ही पड़ता है, वरना पब्लिक उसको हटाकर किसी और को बना देती है। Democracy में एक और चीज़ है कि अगर कोई Election हो रहे हैं तो उसके लिए पब्लिक के पास चॉइसेस भी होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि Election हो रहे हैं और एक ही इंसान बस उठ रहा है, वो Election में खड़ा हो रहा है और उसके लिए ही वोट डल रही है। पब्लिक के पास पूरे चॉइस होने चाहिए। जैसे इंडिया में प्राइम मिनिस्टर के Election होते हैं, 4-5 चॉइस रहती हैं कि या तो ये प्राइम मिनिस्टर बनेंगी या ये, किसी एक को पब्लिक वोट देकर जिताती है, वो प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। तो ऐसे पब्लिक के पास ऑप्शंस होते हैं। ये Democracy की खासियत है। अब इतने सारी कंट्रीज़ हैं दुनिया में, अब हर कंट्री डेमोक्रेटिक भी नहीं है, बहुत सी कंट्री नॉन डेमोक्रेटिक भी हैं। जैसे डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में सबसे पहले जो सबसे बड़ी Democracy है वो इंडिया है, और जो और अच्छी Democracy मानी जाती है उसमें नॉर्वे हो गई, स्वीडन हो गया, और भी देश हैं। और ऐसे ही कुछ बड़े दे, दे, देश हैं जो नॉन डेमोक्रेटिक भी हैं, जैसे Saudi Arabia, North Korea, Turkmenistan.
कोई डिक्टेटरशिप फॉलो करता है, कोई किंगशिप फॉलो करता है। जैसे सऊदी अरेबिया में जो राजा है, अगर उसका बेटा है वही वहाँ का दोबारा से किंग बनेगा। Saudi Arabia, United Arab Emirates, ये सब यही चीज़ फॉलो करते हैं। वहीं नॉर्थ कोरिया में डिक्टेटरशिप होती है फॉलो, कि ये जो सामने फ़ोटो में है बंदा किम जोंग उन, नॉर्थ कोरिया के ये डिक्टेटर है और यही वोट पर उठता है अकेला, इसको ही वोट मिलती हैं, फिर जीत जाता है, फिर दोबारा लीडर बन जाता है। ऐसी भी कंट्रीज़ हैं दुनिया में। उसके बाद अब हम थोड़ा Election के बारे में पढ़ते हैं कि Election क्या होते हैं। Election एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें पब्लिक वोट देकर अपने लीडर को चूज़ करती है, उसको बोलते हैं हम Election. अब Election क्यों होते हैं? जैसे इंडिया का ही एग्जांपल ले लो, कितनी पॉपुलेशन है इंडिया में, 139.34 करोड़। बहुत सारी स्टेट्स हैं, बहुत सारी यूनियन टेरिटरीज़ हैं, 28 स्टेट्स हैं टोटल, 8 यूनियन टेरिटरीज़ हैं। अब इतनी पब्लिक, इतनी डाइवर्सिटी, अलग अलग टाइप के लोग हैं, कोई पढ़ा लिखा है, कोई अनपढ़ है, कोई बच्चा, कोई बूढ़ा। अब हर कोई एक साथ बैठ के इंडिया के डिसीज़न ले, ये तो पॉसिबल नहीं है कि सब बैठें किसी जगह पर और हर मैटर पे सब बात करें, सब अपनी अपनी राय रखें, ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अलग अलग किस्म के लोग होते हैं। किसी के पास पॉलिटिकल नॉलेज ही नहीं होती, कोई पढ़ा लिखा होता है, कोई पढ़ा लिखा नहीं होता, कोई बच्चा है, कोई बूढ़ा है, कोई अलग अलग किस्म के लोग हैं। इतने लोग हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, अब हर कोई नहीं बैठ सकता। तो पब्लिक क्या करती है, अपनी तरफ से अपना एक लीडर चूज़ करती है, वो अपनी तरफ से किसी एक रिप्रेजेंटेटिव को वोट देती है और उसको Election में जिताकर उसको लीडर बनाती है। फिर वो पब्लिक के वेलफेयर के लिए, पब्लिक के बिहाफ पे काम करता है, जो पब्लिक चाहती है वो ऐसे डिसीज़न, ऐसे कानून पास करता है, ये सब चीज़ें करता है। तो ये काम होता है Election का कि इतनी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ कि हर इंसान डिसीज़न नहीं ले सकता, तो ज़रूरी है कि रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू डिसीज़न लिए जाएं। लेकिन जो बड़ी बड़ी डेमोक्रेसीज़ हैं उसमें Election को डेमोक्रेटिक कैसे बनाया जाता है? जैसे मैंने नॉर्थ कोरिया का एग्जांपल लिया, वहाँ पर भी Election होते हैं, वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, वो नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन Election तो वहाँ पर भी होते हैं। एक ही बंदा है, वो ही खड़ा होता है Election के लिए, पब्लिक उसको ही वोट देती है और जो उसको वोट नहीं देता उसको मार देता है। इतना डिक्टेटर, इतना बड़ा डिक्टेटर है वो कि जो उसकी मनमानी होती है वो करता है। Election तो होते हैं ना, लेकिन वहाँ पर भी, जबकि वो डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है। तो ऐसी क्या चीज़ है जो इलेक्शंस को डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक बनाए?
ऐसे कुछ पॉइंट्स जो Election को बोले कि ये Election डेमोक्रेटिक है और ये Election नॉन डेमोक्रेटिक है। सबसे पहले वन वोट वन वैल्यू, अगर कोई एक वोट दे रहा है तो उसकी एक ही वोट गिनी जाए। ऐसी ऐसी कंट्रीज़ भी हैं जहाँ पर इंसान वोट तो देते हैं, लेकिन जो ज़्यादा एजुकेटेड है उसकी वोट की वैल्यू क्या है ना कि उसको जब वोट गिनते हैं उसकी वोट को ज़्यादा गिनते हैं कि एक वोट की वैल्यू चार है, एक वोट की वैल्यू पाँच है। लेकिन जो गरीब है उसकी या जो अनपढ़ है उसकी वोट की वैल्यू एक एक गिनी जाएगी। जो अमीर है या फिर जो पढ़ा लिखा है या फिर ज़्यादा ओहदे वाला है उसकी वोट की वैल्यू ज़्यादा है। ऐसा सिस्टम नहीं होना चाहिए। अगर डेमोक्रेटिक कंट्री है उसके Election में एक वोट है तो उसकी एक ही वैल्यू मानी जाए, कम ज़्यादा वैल्यू नहीं हो। दूसरी चीज़ क्या है, पब्लिक के पास Election लड़ने के लिए पूरे चांसेस हो, हर किसी के पास चांस हो, हर पार्टी के पास चांस हो कि वो पार्टिसिपेट करे Election में और जो वोटर्स होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस दे, ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन उनको दे। और Election रेगुलर इंटरवल्स पर होने बहुत ज़रूरी हैं। ऐसा नहीं है कि Election होए ही ना, ऐसा नहीं है कि एक बार कोई लीडर बन गया उसके बाद वो Election होने ही ना दे। अगर ऐसा होता है तो फिर वो गलत है। Election टाइम टू टाइम होते रहने चाहिए। पब्लिक के पास पूरा ऑप्शन होना चाहिए कि अगर कोई लीडर सही से काम नहीं कर रहा उसको हटाने का पूरा चांस होना चाहिए एक फिक्स टाइम के बाद। ये बहुत ज़रूरी है Democracy में। और जिसको वोट दे पब्लिक वही उनका लीडर बने। ऐसा नहीं है कि पब्लिक वोट किसी और को दे रही है और लीडर कोई और बन गया। जैसे कोई एक पार्टी है उसमें से जो चेहरा पब्लिक को दिखाया गया है Election के लिए, जो चेहरा, मानो कोई एक पर्सन है ए, एक पार्टी है बी, बी पार्टी ने किसी ए पर्सन को दिखाया कि अगर हम जीते तो ये बनेगा आपका लीडर। तो जब पब्लिक उसको वोट देगी, पब्लिक तो उस चेहरे को वोट देगी ना, तो जब वो पार्टी जीते तो उसी इंसान को लीडर बनाए। ऐसा नहीं बाद में जाकर पार्टी किसी और को बना दे तो फिर वो पार्टी के लिए ख़तरा है, अगले पाँच साल बाद उसको फिर हटा दिया जाएगा, फिर वापस से उस पार्टी को जिताएंगे भी नहीं। और जो Election होते हैं वो बिल्कुल फ्री और फेयर मीन्स में हो, किसी किस्म की बेईमानी नहीं हो उसमें, और लोग जो इलीगल चीज़ें वो नहीं करें। जो पैसे फ़िक्स हैं कि इतना पैसा खर्च कर सकते हैं Election में, उससे ज़्यादा पैसे नहीं यूज़ करें। बहुत सी बार क्या होता है कि कोई मालदार इंसान होता है, कोई गरीब होता है, वो लड़ रहे हैं Election अपोजिशन में, जो मालदार होगा वो काफ़ी पैसा खर्च कर देगा प्रचार में, जो गरीब है उसके पास पैसे ही नहीं है। तो उससे फ़ायदा होता है कि मालदार को पैसे की वजह से जीत मिल जाती है, लेकिन ये फ्री और फेयर Election नहीं है। तो इसी वजह से एक फ़िक्स एक फ़िक्स रेट है कि उससे ज़्यादा Election में पैसा नहीं खर्च कर सकते। अगर उससे ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हो तो वो इलीगल है। प्रमोशन में एक लिमिट से ज़्यादा पैसा नहीं खर्च कर सकते। वो लिमिट कितनी है वो आगे पता चलेगी इसी चैप्टर में। अब कंपटीशन, जो पॉलिटिकल कंपटीशन है कि लोग अपनी जीत के लिए जो कंपटीशन करते हैं एक दूसरी पार्टी के साथ, वो कंपटीशन अच्छा है या बुरा है, या फिर कुछ किस हद तक अच्छा है या फिर किस हद तक बुरा है, अभी वो जानेंगे कि एक पॉलिटिकल कंपटीशन के क्या मेरिट्स हैं और डीमेरिट्स हैं। सबसे पहले डीमेरिट्स ही पढ़ते हैं। सबसे पहला क्या है कि डिसयूनिटी। अलग-अलग पार्टीज़ हैं और उन्हें मानने वाले अलग-अलग लोग हैं। अब एक ही पड़ोस में लोग कोई किसी पार्टी को वोट दे रहा है, कोई किसी पार्टी को वोट दे रहा है, तो उनके बीच में एक यूनिटी नहीं रहती। वो अपनी पार्टी अपने लीडर की तारीफ़ करता है, दूसरा बंदा अपनी पार्टी और अपने लीडर्स की तारीफ़ करता है, तो उसके बीच में उससे यूनिटी कम होती है, ये डिसयूनिटी होती है। अब पार्टीज़ हैं, कैंडिडेट्स हैं, ये थोड़ी सी डर्टी ट्रिक्स भी यूज़ करते हैं, जो कि कानूनन इलीगल है, लेकिन वो होती है। अगर किसी पार्टी को जीतना होता है तो वो क्या करता है, फ्री में थोड़े पैसे लोगों को देती है, लालच देती है, कोई खाना बंटवा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ बांट रहा है, ये डर्टी ट्रिक्स हैं। उसके बाद कोई आ, क्या कहते हैं, रिलीजियस राइट्स करवा रहा है, दंगे फसाद करवा रहे हैं, उससे पार्टी को फ़ायदा भी होता है, लेकिन है ये डर्टी ट्रिक्स, ये इलीगल है, ये एक डीमेरिट है Election का, पॉलिटिकल कंपटीशन का, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक और जो बड़ा डीमेरिट है वो है नो लॉन्ग टर्म पॉलिसी। अब हम चाइना को देखें, आज़ादी तो उसको भी हमारे साथ ही मिली थी, एक दो साल का आगे पीछे का गैप था बस, लेकिन आज वो कितना ज़्यादा, कितनी ज़्यादा ऊपर है। ट्वेंटी फोर्टी तक वो वर्ल्ड का नंबर वन कंट्री भी बन सकती है, सुपर पावर बन सकता है, ये प्रेडिक्शन है। लेकिन ऐसा क्यों, वो इतनी आगे कैसे चला गया? हम उसके कंपेयर में तो हम इंडिया काफ़ी पीछे है, क्योंकि उनके पास जो पॉलिटिकल कंपटीशन था वो कम है। एक ही बंदा उठता है बहुत साल के लिए, लीडर रहता है उनका। जब वो इतने साल के लिए लीडर रहता है तो उसके पास अच्छा खासा टाइम रहता है बड़ी-बड़ी पॉलिसी बनाने का। अब इंडिया में क्या है कि एक ही बंदा सिर्फ पाँच साल के लिए उठ सकता है, उसके बाद उसको दोबारा Election लड़ना होता है। अगर उसके बाद उसको दोबारा लीडर रहना, फिर दोबारा Election, फिर उसमें लगता है छः सात महीने Election में लगा रहता है, सही से वो चार साढ़े चार साल काम करता है। अब उसमें बड़ी बड़ी पॉलिसी नहीं बना सकता।
अगर कोई ऐसा प्लान उनके माइंड में है जो वर्क करेगा कम से कम दस साल बाद, पंद्रह साल बाद उसका रिज़ल्ट दिखेगा, लेकिन है वो बहुत अच्छा प्लान, तब भी वो चाहकर भी उसको इम्प्लीमेंट करने में से पहले सोचेंगे, क्योंकि उनको छोटे छोटे प्लान बनाने में फ़ायदा है छोटी छोटी स्कीम्स में फ़ायदा है, क्योंकि वो छोटी छोटी स्कीम्स जो जल्दी रिज़ल्ट देंगी। माना एक स्कीम बनाई है, उसका रिज़ल्ट आ गया एक डेढ़ साल, दो साल में ही, तो वो पब्लिक को उसका फ़ायदा दिखेगा तो फिर उसका फ़ायदा उनके अगले Election में होगा। तो ये कोशिश करते हैं छोटी छोटी स्कीम्स ही बनाएं ताकि इनको अगले Election में फ़ायदा हो। इनको सबसे पहले सीट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि सीट नहीं जानी चाहिए। लेकिन जो दूसरी कंट्रीज़ है जहाँ पर रूलर, एक ही रूलर बहुत बहुत टाइम के रहता है, उसके पास लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाने का बहुत टाइम रहता है और उससे उनको बहुत फ़ायदा भी होता है। अब एक और पॉइंट है कि गुड पीपल्स, जो अच्छे लोग होते हैं वो इन इस अनहेल्दी कंपटीशन में पार्ट ही नहीं लेते। जो बेचारे सीधे साधे लोग होते हैं, उनकी फैमिली होती है, अच्छे लोग होते हैं पढ़े लिखे, वो इस कंपटीशन में उतरते नहीं हैं, उन्हें डर लगता है क्योंकि उनका दिमाग इतना खुराफाती है ही नहीं कि वो एक पॉलिटिकल कंपटीशन में हिस्सा ले सकें। बेचारे सीधे साधे लोग रह जाते हैं और जो अनएजुकेटेड रहते हैं, कई कई क्रिमिनल केस रहते हैं उनके ऊपर, वो Politics में उतरते हैं और उसको जीत कर पार्लियामेंट तक भी पहुंच जाते हैं। खैर, ये भी एक डीमेरिट है पॉलिटिकल कंपटीशन का। एक और है कि जो लीडर्स होते हैं वो बस अपने पॉलिटिकल करियर को चमकाने की कोशिश करते हैं, उनको पब्लिक के वेलफेयर से कोई लेना देना नहीं रहता। उनको बस छोटी छोटी स्कीम्स बनाकर उससे फ़ायदा लेकर क्या रहता है कि पॉलिटिकल करियर नहीं ख़त्म होना चाहिए। उनको एक Election में जीते तो अगले Election में भी उनको जीतने की सबसे ज़्यादा ज़रूरी रहता है। उनको पब्लिक के वेलफेयर से कुछ लेना देना नहीं रहता। ये एक डीमेरिट है, बड़े बड़े डीमेरिट्स हैं, इनको पॉइंट को नोट कर लेना। अब कुछ मेरिट्स की बात करते हैं। जब पब्लिक को लीडर बनकर रहना ही होता है तो, तो अगर वो नहीं करेगा पब्लिक के बिहाफ पे काम, जो पब्लिक चाहती है वो नहीं करेगा, पब्लिक के लिए स्कीम्स और ये सब चीज़ें नहीं करेगा, अनएम्प्लॉयमेंट कम नहीं करेगा, एजुकेशन को बढ़ावा नहीं देगा और क्राइम्स वगैरह नहीं कम होंगे, तो लीडर के पास पूरे चांस होते हैं कि वो अगले पाँच साल बाद वहाँ से अपनी सीट से उठ जाए। पब्लिक उसको नहीं वोट देगी और उसके पॉलिटिकल करियर वहीं ख़त्म हो जाएगा। तो लीडर्स को काम करना पड़ता है पब्लिक के लिए भी, अब वो मजबूरी में कैसे भी, लेकिन पब्लिक के लिए काम करना पड़ता है और करते भी हैं। ये एक फ़ायदा है पॉलिटिकल कंपटीशन का, कि लोगों में डर रहता है अपनी सीट चले जाने का। एक और फ़ायदा है, पीपल के पास बहुत सारी चॉइसेस रहती हैं। अगर Election होते हैं तो एक ही बंदा बार बार नहीं उठता, अलग अलग बंदे उठते हैं तो पब्लिक उनके बीच में से किसी जो उनको बेस्ट लगता है उसको चूज़ करती है। ऐसा नहीं है कि पब्लिक के पास चॉइस ही ना हो, अगर कंपटीशन होगा तभी तो चॉइस होगी ना, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पीपल के पास पावर होती है चेंज करने के लिए, एक फिक्स टेन्योर होता है कि इतने साल बाद Election होंगे, अगर उतने साल बाद लीडर नहीं सही से काम करता तो उसको हटाओ, और वो fix interval country by country change रहता है और Election किस टाइप के हो रहे हैं उसके हिसाब से भी चेंज होता रहता है। इंडिया में पाँच साल बाद Election होते हैं। इंडिया का जो फिक्स टेन्योर है वो है पाँच साल। अब इंडिया का क्या सिस्टम है Election करने का, अब वो पढ़ते हैं कि Election किस तरीके से इंडिया में होते हैं। अब एक स्टेट है जिसका ये डायग्राम भी बन रहा है, कौन सी है ये? पंजाब। ये पंजाब है, इसके साइड में ये पाकिस्तान है, ये जेके, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, ये पंजाब है। तो आप देख रहे हो इसमें अलग अलग कलर के कुछ ब्लॉक्स बन रहे हैं। ये क्या है? इलेक्शंस करवाने के लिए हमें एक स्टेट को अलग अलग हिस्सों में बांट देते हैं इस तरीके से। एक हिस्सों को एक हिस्से के बोलते हैं कंस्टिट्यूएंसीज, कॉन्स्टिट्यूएंसीज। अब एक स्टेट को बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट देते हैं। मानो कोई एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये वाली, अब इसमें से क्या है, अलग अलग पार्टी के लोग खड़े होते हैं। अगर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, अब मैं एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूँ, सिर्फ एक एग्जांपल के तौर पे कि अगर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, मानो ये एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इसमें सिर्फ सौ लोग रहते हैं। अब इसमें तीन पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव खड़े हो गए, एक हो गया बीजेपी का, एक हो गया आपका, एक हो गया कांग्रेस। तीन अलग अलग पार्टी के लोग इसमें से खड़े हो गए। एक कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात हो रही है ये। अब इसमें से जो सौ लोग रहते हैं वो इनको वोट देंगे। तो इसमें से मानो बीजेपी को मिलते हैं तुम्हारे फोर्टी वोट्स, आपको मिलते हैं सिक्सटी वोट्स, कांग्रेस को मिलते हैं तो आपको सिक्सटी नहीं मिलेंगे, 50 वोट्स, कांग्रेस को मिलते हैं 10 वोट्स। तो टोटल 100 लोगों ने इनको वोट दे दिए तीनों पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव्स को। अब जब वोट काउंट होंगे तो देखा जाएगा सबसे ज़्यादा वोट किसके पास है, सबसे ज़्यादा आम आदमी पार्टी के पास है। तो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से, मानो कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का नाम है, अब यहाँ से कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी का नाम मुझे नहीं दिख रहा, ऐसे ही रख लो ए, ए नाम रख लो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का। यहाँ से जब वोट काउंट होंगे तो देखा जाएगा कौन जीता। देखेंगे तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोट हैं आम आदमी पार्टी के पास। तो जो इस आम आदमी पार्टी का चेहरा था, जो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में खड़ा हुआ था वो Election के लिए, वो यहाँ से जीत जाएगा। तो जो आम आदमी पार्टी का जो है ना एक सीट हो जाएगी फिक्स, कि एक सीट इसको मिल गई। अब इतनी सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, 117 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं टोटल पंजाब में। पंजाब को 117 कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांट रखा है, बॉर्डर कर रखी है पॉपुलेशन के आधार पर। बस इतनी को, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में इतनी पॉपुलेशन होनी चाहिए, इस तरीके से एक सौ सत्रह, वन हंड्रेड सेवनटीन कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांट रखा है। अब जब 117 कॉन्स्टिट्यूएंसी के Election हुए, अभी जो लास्ट Election हुए थे शायद, अ, ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी या 21 में ही हुए थे, 21 में ही हुए, हुए, हुए थे। उसका, उसका जो रिज़ल्ट था उसमें 117 कॉन्स्टिट्यूएंसी थी पंजाब की। तो जब सब कॉन्स्टिट्यूएंसी पे Election हुए तो आम आदमी पार्टी को मिलती हैं 92 सीट्स। कि आम आदमी पार्टी का जो बंदे खड़े हुए थे, जो लीडर खड़े हुए थे हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक एक, उनमें से 117 में से जब वोट काउंट हुए थे 92 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, इन्हीं कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो फोटो में है इनमें से 92 कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे आम आदमी पार्टी जीत गई। और 18 सीट्स जो मिली थी वो मिली थी इंडियन नेशनल कांग्रेस को। आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस को 18 सीट्स मिली थी, बीजेपी को 2 सीट्स मिली थी। इसमें से बीजेपी, बीजेपी को मिलती हैं 2 सीट्स, आईएनसी को मिलती हैं 18 सीट्स, आपको मिलती हैं 92 सीट्स। तो ये एक रिजल्ट था Election का। अब इसमें से जब देखा गया सबसे ज़्यादा मेजोरिटी वोट्स जो थी वो आम आदमी पार्टी के ऊपर थी। आम आदमी पार्टी को सबसे ज़्यादा मेजोरिटी सीट्स मिली थी। जो तो इन्हीं जो इनके जो जीते हुए थे 92 लोग जो जीते थे, 92 जीते थे, उनको बोलते हैं member of legislative assemblies, 92 MLA।
मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। अब इन्हीं में से कोई एक बन जाता है, इन्हीं में से कोई एक बन जाता है वहाँ का उस स्टेट का चीफ मिनिस्टर। अब जहाँ पर ये लोग डिस्कशन करते हैं, पूरे स्टेट का जो फैसले वगैरह होते हैं, जो डिसीजंस वगैरह होते हैं, उस उसको बोलते हैं हम लेजिस्लेटिव असेंबलीज। वहाँ पर ये 92 लोग बैठेंगे जाकर। ऐसा नहीं है ये जो बाकी जो सीट्स जीते थे आईएनसी के जो 18 लोग हैं और बीजेपी के दो लोग हैं, ये नहीं बैठेंगे, सब बैठेंगे, सब बैठेंगे, सब अपनी अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वहाँ का पक्ष रखेंगे कि हमको ये करना है, वहाँ पर हमको ये करना है, ये सब चीज़ें फिर उन लोगों का ये डिसीज़न लेंगे सब लोग एक साथ बैठकर। इस तरीके से जो Election है स्टेट लेवल पे काम करता है। अब पाँच साल बाद फिर दोबारा Election होते हैं इन्हीं कॉन्स्टिट्यूएंसीज के ऊपर, पाँच साल बाद फिर Election होते हैं। अब फिर क्या है, फिर ये जितने भी पहले से बने हुए हैं नाइन्टी टू, एटीन टू, ये सब की जो टेन्योर है ये ख़त्म हो जाता है, फिर दोबारा Election होता है। अब दोबारा Election ये लड़ेंगे वापस से या फिर कोई और लड़ेगा, वो तो तब के ऊपर डिपेंड होता है किसको क्या सीट मिलती है और कौन कितना जीतता है। अब वो फ्रेश पूरी लेजिस्लेटिव असेंबली दोबारा बनेगी पाँच साल बाद। तो अगर इन कॉन्स्टिट्यूएंसी में से मान लो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक आम आदमी पार्टी का लीडर है लेकिन वो सही से काम नहीं कर रहा, तो क्या पता वो अगली बार बने ही ना, अगली बार पब्लिक उसको वोट ना दे के बीजेपी को वोट दे। इस तरीके से काम करता है Election एक स्टेट लेवल पे। लेकिन ये याद रखना, जो स्टेट लेवल पे जो जीतता है उसको बोलते हैं हम MLA, उसको MLA बोला जाता है, बस ये याद रखना। अब उसके बाद सेंट्रल लेवल पे कैसे काम करता है Election, जो हमारा सिस्टम है Election का वो सेंट्रल लेवल पे कैसे काम करता है। ठीक वही जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हम, ये पूरा इंडिया है, सेंट्रल लेवल मतलब पूरे नेशनल लेवल पे, पूरा नेशन एक साथ। अब ये पूरा हमारा देश है, इसको भी कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट रखा है। ये छोटे छोटे देखो, ये अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। अब टोटल इंडिया में कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, ये लिख रहा। पॉपुलेशन के आधार पर इनको भी बना रखा है। देखो यहाँ पर एक कॉन्स्टिट्यूएंसीज कितनी बड़ी बड़ी हैं, देखो ये कितनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, लेकिन यहाँ पर देखो कितनी छोटी छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। अब ये पॉपुलेशन के आधार पर कैसे हैं, ये कोई इतनी बड़ी कोई इतनी छोटी, क्योंकि ये है लद्दाख, पब्लिक ही नहीं रहती वहाँ पर, बहुत कम लोग रहते हैं। तो अगर पॉपुलेशन देखा जाए, जितनी पॉपुलेशन यहाँ पर सिर्फ एक इतनी सी कॉन्स्टिट्यूएंसी में है, इतनी यहाँ पर इतनी सारी जगह में उतने लोग रहते हैं। तो यहाँ पर देखो जहाँ पर छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वहाँ पर समझ लो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। देखो यहाँ पर ईस्ट, नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट्स हैं उनमें भी देखो कितनी बड़ी बड़ी है। अरुणाचल प्रदेश है, इसमें कितनी बड़ी बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। तो इसी हिसाब से यहाँ पर अब देख सकते हैं छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, मतलब यहाँ पर पब्लिक इतनी जगह में भी इतना इतनी ज़्यादा रहती है। जो बड़ी है उसमें पब्लिक की डेंसिटी है ही नहीं। अब जो इसमें भी इसी तरीके से Election होते हैं, जैसे स्टेट लेवल पे होते हैं कि अलग अलग पार्टी से लोग उठ रहे हैं, जिसको मैक्सिमम वोट मिली वो जीत गया। अब जो जीता वो पार्लियामेंट में काम करता है, पार्लियामेंट में बैठता है। जो आपने दिल्ली में देखोगा पार्लियामेंट, उसमें वो एज अ लोकसभा मेंबर बैठता है, उसको बोलते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, MP बोलते हैं उसको, MP। 453 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, उसमें से जो जीतेगा वो MP बनेगा, पार्लियामेंट में बैठेगा। अभी Election के प्रोसेस क्या क्या हैं ये हम क्लास इलेवेंथ की NCERT में है ये कि कितने प्रोसेस होते हैं, किस तरीके से Election होते हैं, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे क्लास इलेवेंथ में। अब सबसे पहले हम एक रिजल्ट ही देख लेते हैं General election 2019 का। Election हुआ था 11 अप्रैल 2019 को। कितने वोटर्स थे? 912 मिलियन वोटर्स थे जिन्होंने वोट देने के लिए एलिजिबल थे, वो वोट दे सकते थे। उनमें से 67% लोगों ने वोट दिया, जो अब तक हाईएस्ट था। अब तक सबसे सबसे ज़्यादा वोट जो दिए गए हैं वो 67% ही है। 545 सीट्स में से 534 सीट्स पर Election हुए थे, क्योंकि कुछ सीट्स नॉमिनेशन नॉमिनेट भी होती हैं। 534 सीट्स पर Election हुए थे, टोटल 545 सीट्स थी, थोड़ी सीट्स खाली भी छोड़ते हैं। अब उनमें से 272 सीट्स चाहिए थी मेजोरिटी के लिए कि जो पार्टी जीतेगी उसको एटलीस्ट 272 सीट्स चाहिए। अब कौन जीता? बीजेपी जीती, 282 सीट्स बीजेपी ने जीते। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 44 सीट्स जीते। और जो पार्टी जो मेजोरिटी सीट्स जीतती है उसमें से कोई एक इंसान प्राइम मिनिस्टर बन जाता है, जो कि नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर बने थे। इन्होंने Election लड़े थे बनारस की सीट से। अब जो दूसरी पार्टी जो मेजोरिटी पार्टी के बाद जिसके पास सबसे ज़्यादा वोट होती हैं, जैसे 44 सीट्स गई थी आईएनसी के पास, वो बन गई अपोजिशन पार्टी, उसको हम अपोजिशन पार्टी बोलते हैं, वो इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी। तो ये रिजल्ट था 2019 के Election का। अब पाँच साल बाद देखा जाए तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में दोबारा Election होंगे, तब दोबारा फिर इसी तरीके से पब्लिक चूज़ करेगी। अब विलेज लेवल में भी इसी तरीके से Election होते हैं। मान लो ये विलेज है, उसको अलग अलग ऐसे इतने हिस्से में, ये एक हिस्सा है, ये एक हिस्सा है। विलेज में जो पंचायत की पंचायत्स होती हैं या फिर म्यूनिसिपल म्यूनिसिपल इलेक्शंस होते हैं, वो भी इसी तरीके का प्रोसेस फॉलो करते हैं। जो टाउन्स होते हैं उसमें म्यूनिसिपल Election होते हैं, विलेज में पंचायत्स के लिए होते हैं, उनको डिवाइड कर रखा होता है। जैसे बड़े लेवल पे इंडिया में कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, स्टेट में भी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इसमें क्या है ना कि डिवाइड करके बना देते हैं छोटे छोटे वार्ड्स। मान लो ये एक वार्ड है, ये एक वार्ड है, अब अलग अलग वार्ड पे से अलग अलग मेंबर्स उठते हैं, लोग उनको वोट देते हैं, वो बन जाता है वार्ड मेंबर। फिर वो उस विलेज लेवल पे लोगों के लिए काम करता है। अब ये वीडियो अगर समझ में आया सब कुछ तो अच्छी बात है, वरना फिर से देख लेना, अच्छे से समझ लेना। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई तो ये पहला पार्ट है, सेकंड पार्ट में चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और इसको देखने से पहले जो इसकी पहली वीडियोस हैं चैप्टर वन और टू प्लेलिस्ट में मिलेंगी, लिंक मैं उनका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उनको भी एक बार जाकर चेक करें। Thank you so much, thank you for supporting, please subscribe my channel, all the best.